राधे राधे, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, धनतेरस दिवाली से पहले आता है। धनतेरस से ही दिवाली के त्यौहार की शुरुआत हो जाती है। धनतेरस के दिन भगवान गणेश और माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है। साथ ही भगवान कुबेर, भगवान धन्वंतरी और माता सरस्वती की भी पूजा करने का भी विधान है। धनतेरस के दिन माता लक्ष्मी कुबेर जी की कृपा पाने के लिए घर के मुख्य द्वार पर कुछ चीज़ें हैं जो कि लगानी बहुत ही ज़रूरी होती है। ऐसा करने से आपके घर में धन की कमी नहीं रहेगी और अगर कमी है तो पूरी हो जाएगी। इसीलिए आज के वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो पांच चीज़ें जो कि आप धनतेरस के दिन घर की साफ सफाई करने के बाद अपने घर के मुख्य दरवाजे पर ज़रूर लगाएं। इन पांच में से एक चीज़ भी अगर आप अपने दरवाजे पर लगा देते हैं तो आपके घर पे माता लक्ष्मी का वास ज़रूर होगा। तो वीडियो को शुरू करूं इससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, जो हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो कि आपको धनतेरस के दिन अपने घर के मुख्य द्वार पर लगानी है वो है बंधनवार या तोरण। बंधनवार या तोरण दिवाली पर ना सिर्फ शोभा बढ़ाते हैं बल्कि इसे मुख्य द्वार पर होने से घर में निगेटिव एनर्जी, निगेटिव जो पावर होती है वो एंटर नहीं करती है। बंधनवार गेंदे के फूल या आम या अशोक के पत्तों का भी आप बना सकते हैं। ये लगाना बहुत ही शुभ और उत्तम होता है। आप चाहें तो मार्केट से भी बने बनाए बंधनवार भी ले सकते हैं। आजकल बहुत ही सुंदर सुंदर डिजाइनर बंधनवार मिल रहे हैं, वो भी आप घर के मुख्य दरवाजे पर लगा सकते हैं। दूसरी चीज़ है स्वास्तिक और शुभ लाभ। स्वास्तिक को भगवान गणेश और माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। हर शुभ कार्य में स्वास्तिक अवश्य बनाया जाता है। धनतेरस के दिन मुख्य द्वार के दोनों ओर कुमकुम से स्वास्तिक और शुभ लाभ बनाएं। कहते हैं इससे माँ लक्ष्मी और कुबेर भगवान बेहद प्रसन्न होते हैं।
घर के साथ सौभाग्य में भी वृद्धि आती है। आप चाहें तो स्वास्तिक ना बना सके तो मार्केट से डिजाइनर शुभ लाभ और स्वास्तिक भी मिलते हैं, आप उनको भी अपने मुख्य द्वार पर लगा सकते हैं। लेकिन उनको लगाने के बाद भी आप उनके ऊपर कुमकुम से तिलक जरूर कर दे। तीसरी चीज है माँ लक्ष्मी के पद चिन्ह। धनतेरस से दिवाली के पाँच दिन के त्योहार की शुरुआत होती है। धनतेरस के दिन घर के मेन गेट पर देवी लक्ष्मी के चरण चिन्ह जरूर बनाने चाहिए। कहते हैं धनतेरस देवी के आगमन का दिन होता है। ये काम सुबह स्नान करने के बाद करें। देवी के पैरों के निशान रंगोली से भी आप बना सकते हैं या कुमकुम से भी बना सकते हैं आप। इसके अलावा बाजार में बहुत ही सुंदर सुंदर माता के चरण के जो स्टिकर हैं वो भी मौजूद हैं, तो वो भी आप ला करके अपने घर के मुख्य द्वार पर लगाएं। इन्हें बाहर से घर में अंदर की ओर जाते हुए लगाएं। ये माता लक्ष्मी के आपके घर में प्रवेश करने को दर्शाता है। चौथी चीज है रंगोली। सनातन धर्म में शुभ काम में रंगोली बनाने की प्रथा बहुत ही पुरानी है। इसे घर के मुख्य द्वार पर बनाना बहुत ही शुभ माना जाता है। ये खुशी आध्यात्मिक ऊर्जा और उत्साह का प्रतीक है। धनतेरस के दिन से पूर्णिमा तक रोजाना मुख्य द्वार पर घी या तेल का दीपक भी जलाना बहुत ही शुभ माना जाता है। इससे माँ लक्ष्मी और भगवान कुबेर बहुत ही प्रसन्न होते हैं। इसीलिए जब भी आप रंगोली बनाएं तो रंगोली के ऊपर दीपक भी जरूर लगाएं। पांचवी चीज है तुलसी। तुलसी भगवान विष्णु की प्रिया मानी जाती है। कार्तिक में तुलसी पूजा से भगवान विष्णु के साथ माता लक्ष्मी भी बहुत प्रसन्न होती हैं। धनतेरस के दिन मुख्य द्वार पर तुलसी का पौधा रखें। इससे माँ लक्ष्मी आकर्षित होती हैं और धन का भंडार भर देती हैं। रात में इस गमले को आप घर के अंदर रख दें। तो दोस्तों, मैं आपको बता दी हूँ वो पांच चीज़ें जो धनतेरस के दिन आपको मुख्य द्वार पर ज़रूर लगाना है। इस काम को करने से माता लक्ष्मी आपके घर में ज़रूर वास करेंगी। तो उम्मीद करती हूँ कि ये जानकारी आप सभी को ज़रूर पसंद आई होगी। ऐसे ही और वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। धन्यवाद। राधे राधे।